धोखा है, जो सबसे बड़ा धोखा माना जाता है, वो है धन का धोखा, पैसे का धोखा, फ्रॉड ऑफ मनी। कब होता है ये? अगर कुंडली में बुध कमजोर है आपके तो ऐसा धोखा मिल जाता है। यानी अगर कुंडली में बुध कमजोर है तो धन के मामले में आपको कहीं ना कहीं धोखा मिलेगा, इसकी संभावना जरूर रहती है। कभी-कभी मंगल के गड़बड़ होने पर भी ऐसा होता है। मंगल के गड़बड़ होने की वजह से आमतौर पर प्रॉपर्टी के मामले में, संपत्ति के मामले में धोखा हो जाता है। मेष, सिंह, धनु, वृष, कन्या और मकर राशि वालों के साथ ऐसा देखा गया है कि धन और संपत्ति का धोखा ज्यादा होता है। जिसको पैसा देते हैं वो धोखा करता है, वापस नहीं करता। प्रॉपर्टी खरीदते हैं, पैसा फंस जाता है, प्रॉपर्टी में धोखा हो जाता है। दूसरा धोखा है विवाह का धोखा। और आज के समय में जब हम कुंडलियां मिलाते हैं, कुंडलियां देखते हैं लड़के और लड़की की, तो विवाह का धोखा बहुत ज्यादा दिखाई देता है। विवाह का धोखा काफी ज्यादा होता है। अगर कुंडली में राहु का संबंध सप्तम भाव से हो या शुक्र से हो तो विवाह में धोखा होने की संभावना होती है। अगर राहु सप्तम भाव से संबंध रखे या शुक्र से संबंध रखे तो विवाह में धोखा हो सकता है। या राहु का संबंध कुंडली में चंद्रमा या सूर्य से हो तो ऐसी दशा में भी विवाह में धोखा हो सकता है। ऐसे में क्या होता है कि आपको लड़के ने बताया कि वो इंजीनियर है, आपने शादी कर ली, पता चला कि लड़का कुछ नहीं करता है, कोई नौकरी नहीं करता है। या पता चला शादी के बाद कि लड़के की एक शादी तो पहले ही हो चुकी है। इस तरह के धोखे होने की संभावना बहुत होती है। ऐसी दशा में विवाह संबंधों में भी बहुत ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि राहु का प्रभाव होने से विवाह के मामलों में धोखा मिलना लगभग निश्चित होता है। ऐसी दशा में लड़की की तरफ से या लड़के की तरफ से ऐसा धोखा सामने आता है जिस धोखे की आप कल्पना नहीं करते। यानी लड़के की पहले शादी हो चुकी है, लड़का जो नौकरी के बारे में बता रहा है वो नहीं है, या लड़की जो कह रही है वो शादी के बाद उसकी पोल खुल गई वो नहीं है। यानी विवाह संबंधों की जब शुरुआत होने लगती है तो वहां पर धोखा होने की संभावना प्रबल रूप से, निश्चित रूप से बन जाती है। ये तो विवाह का धोखा हो गया। दूसरा धोखा होता है वैवाहिक जीवन में धोखा।
विवाह करने के समय भी धोखा हुआ और वैवाहिक जीवन में भी धोखा हुआ। प्रॉब्लम क्या है? कुंडली में शुक्र या चंद्रमा अगर दूषित हों, शुक्र अगर दूषित होगा आपकी कुंडली में, शुक्र अगर गड़बड़ होगा आपकी कुंडली में, या चंद्रमा अगर कुंडली में गड़बड़ होगा तो वैवाहिक जीवन में धोखा मिल सकता है। या राहु कुंडली के लग्न में बैठा हो या द्वादश भाव में बैठा हो तो भी वैवाहिक संबंधों में धोखा मिल जाता है। या बृहस्पति दूषित हो तो ऐसे लोगों को वैवाहिक जीवन में धोखा मिलता है। अक्सर उनके पति का या पत्नी का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर शुरू हो जाता है और इस एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की वजह से वैवाहिक जीवन में निश्चित रूप से धोखा मिल जाता है।